दोस्तों, यूँ तो एनिमल बेजुबान होते हैं, मगर जब इन पर कोई मुसीबत आन पड़ती है तो ये इंसान के पास मदद मांगने के लिए आ जाते हैं। जिस तरह वेल मछली से हर कोई डरता है, मगर जब इस वेल मछली के ऊपर बड़ी सी रस्सी फंस गई और इसे कोई मदद के लिए नहीं मिल रहा था तो ये खुद ब खुद स्विमर्स तक आई। दोस्तों, फिर इसके बाद स्विमर्स ने इसके साथ क्या किया, ये हम वीडियो के आखिर में देखेंगे। इसके बाद जब इस छोटे से पपी का सड़क पर एक्सीडेंट हो जाता है और ये सड़क पर तड़पता हुआ रहता है, तब इस आदमी ने आकर की इसकी हेल्प। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएँगे कि जब animals को पड़ती है जरूरत, जब animals मुश्किल में होते हैं तो उस वक्त तो इंसान को याद करते हैं और इंसान उस वक्त उनकी मदद करता है। आज के इस एपिसोड में कुछ ऐसी ही दिलचस्प वीडियो आप देखने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। कंपनी से निकले हुए तारकोल के अंदर ये डॉग फंस जाता है। इसके बाद ये जरा सा भी मूवमेंट नहीं कर पाता और ये जितना बाहर निकलने की कोशिश करता है उतना ही तारकोल इसे अपने अंदर फंसा लेता है। जब आसपास के लोग इसे देखते हैं तो इस डॉग को तारकोल में से निकालने के लिए पूरी रेस्क्यू टीम को बुलाया जाता है। सबसे पहले इस तारकोल को जेसीबी की मदद से निकाला जाता है और फिर इस डॉग को तारकोल के अंदर से निकालने के लिए आहिस्ता आहिस्ता खींच कर इसे तारकोल के बाहर निकाला जाता है। दोस्तों, आप इस डॉग की हालत देख सकते हो कि कितनी ही ज्यादा खराब है। रेस्क्यू टीम इसके शरीर पर से तारकोल निकालने के लिए कुछ अलग केमिकल्स और लुब्रिकेंट्स का यूज करती है, जिसकी वजह से डॉग को ज्यादा नुकसान ना हो। दोस्तों, बहुत समय तक इसके बॉडी पर से तारकोल निकालने के बाद डॉग पूरी तरह से नॉर्मल हालत में हो जाता है और फिर इसे दोबारा से छोड़ दिया जाता है। जब एक पर्सन कार को छोड़कर कहीं जाता है, जब वो दोबारा लौट कर आता है तो वो देखता है कार के अंदर आग लग चुकी है। मगर सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि कार के अंदर उसका कुत्ता भी होता है। जब वो करीब जाकर ये नजारे को देखता है तो आसपास खड़े लोगों से हेल्प मांगना शुरू करता है। सबसे पहले ये ड्राइवर कार के सभी शीशों को तोड़ता है और सेफली डॉग को बाहर निकालता है। अगर ये डॉग थोड़ी देर तक और कार के अंदर होता तो शायद इसकी मौत हो जाती। दोस्तों, बहुत ज्यादा सर्द होने की वजह से इस हिरन के मुंह पर बर्फ जम चुकी थी और बर्फ भी ऐसी जगह जमी थी कि हिरन इसे खुद ब खुद नहीं तोड़ सकता था। ना ही इस वजह से खाना खा सकता था, ना ही पानी पी सकता था। इसे भी पड़ी इंसान की जरूरत। जब एक इंसान ने इसे देखा, वो जाकर फौरन ही इस हिरन की हेल्प करना शुरू किया और उसके मुंह पर से सारी बर्फ को आहिस्ता आहिस्ता तोड़ना शुरू किया। अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो को, जहां पे ये कपल बीच के किनारे वॉकिंग कर रहे थे, तभी उनकी नजर एक टर्टल पर पड़ी जो कि चट्टानों के बीच बिल्कुल इस तरह से फंसा हुआ था कि अगर इसे नहीं निकाला गया तो कुछ दिन बाद ही इसकी मौत हो सकती थी। जब एक कपल इस टर्टल को फंसा हुआ देखते हैं तो ये इसे बाहर निकालने की बहुत कोशिश करते हैं। दोस्तों, मगर टर्टल इतना भारी और इतना हैवी होने की वजह से ये इनसे बाहर ही नहीं निकल रहा था। फिर दोस्तों दोनों कपल्स ने थोड़ा दिमाग लगाया और चट्टान के थोड़े से पार्ट को तोड़ा और टर्टल को वहां से बाहर निकाला। जैसे ही टर्टल उस फंसी हुई चट्टान से बाहर निकलता है, ये दोनों कपल्स का शुक्रिया अदा करते हुए पानी की तरफ बढ़ जाता है। दोस्तों, बर्फ की लेक के ऊपर ये हिरन फंस जाता है। बर्फ चिकनी होने की वजह से ना ही ये हिरन उस पर चल पाता है और आगे बढ़ने की हर कोशिश उसके पैर फिसल कर उसे जमीन पर गिरा देती है। दोस्तों, ये हिरन लेक पर से निकलने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन आखिर में हार मानकर उसी जगह पर बैठ जाता है। जब एक भला आदमी इस हिरन को देखता है तो अपनी नाव लेकर उस लेक के अंदर जाता है और इसे अपनी नाव में बैठाकर इसे किनारे की तरफ लेकर आता है और फिर इस हिरन को किनारे पर लाकर छोड़ दिया जाता है। दोस्तों, एक ऊंट सड़क के किनारे बैठा हुआ लोगों को दिखता है। ये एक भूखा प्यासा ऐसा ऊंट था जिसने कई दिनों से पानी नहीं पिया था। जब एक भले आदमी ने इस ऊंट को देखा तो वो फौरन ही अपनी गाड़ी से उतरकर अपनी बोतल का पानी इस ऊँट को पिलाया। दोस्तों, ये ऊँट भी कितना समझदार है, जो कि सड़क के बीच में ही आकर बैठा, क्योंकि इसे पता था कि कोई ना कोई इंसान मुझे देखकर ज़रूर पानी पिला देगा। दोस्तों, अब देखिए इस वीडियो को, जहाँ पर एक वेल मछली की गर्दन में एक बड़ी सी रस्सी फंस चुकी है। जब कुछ स्विमर्स इस वेल मछली को इस रस्सी में फंसा हुआ देखते हैं तो वो फ़ौरन ही इसके करीब जाते हैं और रस्सी को काटना शुरू करते हैं, ताकि वेल मछली की जान बचाई जा सके। मगर दोस्तों, रस्सी इतनी ज़्यादा मोटी होती है कि इसे काटने में भारी समय लगता है। दोस्तों, जब बहुत ही मुश्किल के बाद ये रस्सी काट दी जाती है, जैसे ही ये मछली इस जाल से आज़ाद हो जाती है, स्विमर्स के करीब घूमने लगती है, जैसे कि ये इन्हें अपना दोस्त बनाना चाहती हो। दोस्तों, देखिए इस पपी को जहाँ पे एक एक्सीडेंट हो गया है और ये रोड पे पड़ा हुआ तड़प रहा है, मगर कोई भी इसकी हेल्प करने के लिए नहीं आता। जब एक कार ड्राइवर ने इसे देखा तो फ़ौरन ही अपनी गाड़ी को रोककर इस पपी को उठाता है। फिर इसके बाद ये पर्सन साथ ही रेस्क्यू टीम को भी बुलाता है, जो कि इसे इंजेक्शन और दवाइयाँ लगाकर इसके ब्लड को साफ़ करती है और फिर इसे अपने साथ लेकर जाती है, जहाँ एक हफ़्ते तक इसकी देखभाल की जाती है और फिर पूरे तरीके से सही होने के बाद इसे छोड़ दिया जाता है। दोस्तों, ये वीडियो आपको बिल्कुल चौंका देगी, जहाँ पे एक हमिंग बर्ड बिल्कुल इस तरह से फंसी हुई है कि इसके बाद शायद इसकी मौत ही हो जाए अगर इसे ये पर्सन ना देखता तो। क्योंकि ना ही ये खा सकती है, ना ही पी सकती है, क्योंकि इसकी चोंच पेड़ में इस तरह से फंसी हुई है। सबसे पहले जब इस हमिंग बर्ड को इस पेड़ में से निकाला जाता है तो ये अपनी गर्दन को गोल गोल घुमा रही होती है। इसके बाद फिर ये पर्सन इसे छोड़ देता है। अब देखिए इस छोटी सी लोमड़ी का सर जब इस डब्बे में फंस जाता है तो ये निकालने की बहुत कोशिश करती है, मगर कोशिश नाकाम होने के बाद ये इंसान के करीब आ जाती है और जैसे ही इसके सर पे से डब्बा निकाला जाता है तो ये इंसान को अपना दोस्त बनाना चाहती है। जंगल में कुछ लोगों ने देखा कि एक गिलहरी नेट के अंदर फंसी हुई है। ये देखते ही वो लोग गिलहरी के साथ इस नेट को उठा लेते हैं और आहिस्ता आहिस्ता गिलहरी से नेट को अलग करने लगते हैं। गिलहरी नेट से निकलने के बाद फ़ौरन ही एक पेड़ पर चढ़ जाती है, मगर कुछ ही समय बाद वो उस पर्सन के पास दोबारा आ जाती है जिसने उसे नेट से निकाला था। दोस्तों, नेट जानवरों के लिए कितना खतरनाक होता है, ये आपको दूसरी वीडियो में भी देखने मिलेगा। ये वीडियो है हमारे इंडिया की, जहाँ पे एक खतरनाक किंग कोबरा फंस जाता है नेट के अंदर। सबसे पहले रेस्क्यू टीम इस किंग कोबरा के ऊपर से पूरे नेट को काटती है, जो कि एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, और फिर इसे रेस्क्यू करने के बाद दोबारा से जंगल में छोड़ दिया जाता है। दोस्तों, हेल्प की बात आती है तो हमेशा इंसान ही जानवरों की हेल्प नहीं करता, बल्कि कुछ animals ऐसे भी होते हैं जो खुद animals की हेल्प करते हैं। इस वीडियो में एक लांबा एक नदी के बीचों बीच फंस जाता है और इसे बचाने के लिए एक पुलिस डॉग को भेजा जाता है। पुलिस डॉग बहुत ही होशियार होता है, जो तैराकी बिल्कुल अच्छी तरह से जानता है। इसको देखते ही पुलिस डॉग इस नदी के अंदर कूद जाता है और उस लामा को अपने मुँह में पकड़कर नदी के किनारे लेकर आता है। ये देखते ही वहाँ सभी खड़े लोग इस कुत्ते के लिए ताली बजाने लगते हैं। दोस्तों, आपको इन सभी वीडियो में से कौन सी वीडियो सबसे अच्छी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। सब्सक्राइब करें The Fact Unzippers को, प्रेस करें बेल आइकन ताकि आने वाली न्यू एंड लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके। Thank you for watching this video.